चाइना ने Pakistan के साथ कोरोना के टाइम पे क्या खेल किया था? उसने वो अंडरवियर वाले मास्क भेज दिए थे, याद है आपको? तो बड़ी दोस्ती के दावे किए जाते थे कि भाई ऐसा हुआ वैसा हुआ, और बड़ा मजाक उड़ा उस पर कि चाइना ने देखो Pakistan, जिसको Pakistan कहता है कि हिमालय से ऊंची दोस्ती और समंदर से गहरी दोस्ती, और उसको उन्होंने अंडरवियर वाले जो हैं वो मास्क भेज दिए थे कोरोना के टाइम पे।
हाँ हाँ। वो तो हाँ। उन्हीं लोगों ने ठगा था। स्वागत है आप सभी का latest reaction mix के एक और नए video में। तो दोस्तों, Turkey में जो अर्थक्वेक आया है उसमें भारत तो बहुत ही बढ़ चढ़ के हेल्प कर रहा है। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने एक video अपलोड किया था जिसमें मोदी जी जो क्रू Turkey से वापस आया है India, उसके साथ बातचीत कर रहे थे। तो India तो बहुत ही जोर शोर से उनकी मदद कर रहा है, लेकिन Pakistan ने भी उनकी कुछ मदद की है, कुछ सामान भेजा है और उसी में भी उसमें भी कुछ घपला है। तो Alok sir ये इंफॉर्मेशन लेके आए हैं और देखते हैं ये पूरा मामला क्या है। तो शुरू करते हैं आज का mix reaction.
नमस्कार दोस्तों, defence detective पर आप सभी का स्वागत है।
नमस्कार।
आ, मैं हूं आलोक। तो यहाँ पर मैं आपके लिए लेकर आता हूँ जियोपॉलिटिक्स और डिफेंस की खबरें।
बिल्कुल।
थोड़ी सी मात्रा डिफेंस की खबरों की कम हो गई है और जियोपॉलिटिक्स की खबरें ज़्यादा हो गई है, क्योंकि जो हमारे पड़ोस में है ना जो लोग, वहाँ पर हलचलें बहुत ज़्यादा हो रही हैं।
हाँ, डिफेंस की नहीं आ रही वो। हम्म हम्म। <laughs>
ऐसी ऐसी खबरें आ जाती हैं कि बिना उनको बताए ना मन ही नहीं मानता यार। तो ये जो खबर लेकर आया हूँ ये भी जियोपॉलिटिक्स से ही संबंधित है।
हाँ, काम भी ऐसे करते रहते हैं तो फिर।
कई लोग सवाल उठा देते हैं कि अरे यार आप क्या सर, आप क्या लेकर आ जाते हैं, कुछ भी बताते हैं, मुझे क्या मतलब है। लेकिन देखिए, मतलब होना चाहिए।
हाँ।
जो ये खबर मैं आपको बताने वाला हूँ ये सबक सीखने वाली खबर है और जाहिर सी बात है ये खबर भी Pakistan से आई है।
हाँ, Pakistan से सबक सीखेंगे।
Pakistan तो वैसे ही कांड करने में माहिर है ना Pakistan, तो अभी तो बेचारा बहुत ही परेशान है, हालात जो हैं वो ख़राब हैं।
बिल्कुल।
लेकिन इसी बीच फिर से कांड करने से ना पाकिस्तानी कभी पीछे नहीं हटते, वो कांड कर ही डालते हैं।
वो तो चलता ही रहते हैं।
और उनको लगता है कि मैंने कर दिया, किसी ने देखा नहीं, कोई पकड़ेगा नहीं, किसी के सामने मेरा पर्दाफाश नहीं होगा और आ, मैं बच जाऊंगा।
हम्म। Alok sir बैठे हैं ना आपकी पोल खोलने के लिए।
तो दोस्तों हुआ यूं है कि Turkey में भूकंप आया है और India जोर शोर से मदद कर रहा है, दुश्मन देश होने के बावजूद मदद कर रहा है।
हम्म। युप।
अब Pakistan तो हम निवाला, हम पता नहीं क्या क्या था वो बिरादर, तो Pakistan से रहा नहीं गया, उसने भी देखा देखी, अब जितना बन पड़ा उतना उसने किया, अपनी आवाम से भी आह्वान किया, जो कुछ भी है किया, लोगों ने भी कुछ भेजे हैं, इसमें बुराई नहीं है, मैं बिल्कुल इसे बुराई नहीं कह रहा और बिल्कुल इसमें Pakistan को मैं नीचा दिखाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ।
बिल्कुल। <laughs> विराट। हम्म।
Pakistan ने जितना उससे बन पड़ा, मतलब जितनी उसकी हैसियत है अभी, जिस तरह से फंसा हुआ है, उस हिसाब से उसने मदद भेजी है, लोगों को भेजा।
जो उनकी हैसियत है, हाँ। म-
खैर वो अलग बात है कि पाकिस्तानी बड़े नाराज़ हैं कि भाई India की वाहवाही हो रही है और Turkey वाले जो हैं वो दोस्त India कह रहे हैं, Turkey के अखबारों में जो है वो India के तारीफ़ के पुल बांधे जा रहे हैं।
अभी उनका ही हाल इतना खराब है तो फिर हाँ वो चल रहे होंगे। हम्म।
तो खैर ये सारी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन इसका ये कतई मतलब नहीं है कि मैं Pakistan को नीचा दिखाना हूँ।
बिल्कुल।
बेसिकली Pakistan हमेशा और अक्सर ऐसे काम कर जाता है जिससे वो दुनिया भर में खुद को वो नीचा दिखाता है।
<laughs>
मुझे तो कभी-कभी ये लगता है कि वो खुद ऐसे काम करता है कि दुनिया भर के लोग उसे नीचा दिखाएं और उसकी चर्चा हो और लोग उसका मजाक उड़ाएं।
काम ही ऐसे करते हैं तो फिर। हम्म हम्म। यप।
अब इसका बड़ा ज़बरदस्त बात मैं बताने वाला हूं।
क्या क्या क्या?
तो भाइयों हुआ यह है कि Turkey को Pakistan ने एड भेजी, मदद भेजी, कुछ सामान भेजा और वो जो सामान था उस सामान में ही खेल कर दिया Pakistan ने।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। क्या खेल किया है इस बार?
अच्छा, आपको याद है कि चाइना ने Pakistan के साथ कोरोना के टाइम पे क्या खेल किया था? उसने वो अंडरवियर वाले मास्क भेज दिए थे, याद है आपको? तो बड़ी दोस्ती के दावे किए जाते थे कि भाई ऐसा हुआ वैसा हुआ, और बड़ा मजाक उड़ा उस पर कि चाइना ने देखो Pakistan, जिसको Pakistan कहता है कि हिमालय से ऊंची दोस्ती और समंदर से गहरी दोस्ती, और उसको उन्होंने अंडरवियर वाले जो हैं वो मास्क भेज दिए थे कोरोना के टाइम पे।
हाँ हाँ। वो तो हाँ। उन्हीं लोगों ने ठगा था। यप, वो ट्रेन वाले डिब्बे में भी कुछ किया था ना।
इस बार क्या हुआ है कि इस बार खैर Pakistan ने ऐसा तो कुछ नहीं किया है उस लेवल पे जाके जैसा चीन ने किया था Pakistan के साथ, लेकिन Pakistan ने कुछ ऐसा Turkey को सामान भेजा है जिससे उनके नाक कट गई है।
हाँ।
तो दोस्तों हुआ यह है कि जो सामान भेजा Pakistan की सरकार ने एड के तौर पर कि जी राहत के लिए हम भेज रहे हैं, Pakistan के लोग जो हैं वो Turkey को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, Turkey के लोग तो हमारे बिरादर हैं और हमारा बड़ा ज़बरदस्त जज्बा आपस में मिलता है, तो उसी जज्बे के तहत हम जो हैं बड़े प्यार से हम आपको मदद भेज रहे हैं।
ऐसे तो क्या चीज भेज दी। हाँ। हम्म हम्म।
तो वो एक कंटेनर गया और उसमें सामान गया, वो सिंध से ही गया था शायद, तो उस पर गवर्नमेंट ऑफ सिंध का मुहर वहर लगी थी, बाहर पैकिंग वैकिंग के पूरा मतलब सब गया।
नो। क्या था उस कंटेनर में? हाँ।
Turkey वाले बड़े खुश हुए भाई, क्या रे चलो Pakistan जो कहता है कि बिरादर मुल्क है और बिल्कुल शाना बशाना खड़ा है वो Turkey के लोगों के साथ, उसने मदद भेजी है।
Pakistan से मदद आया।
तो भाई वो सामान खोला जाने लगा। जब सामान खोला जाने लगा और खोलकर जब अंदर का सामान बाहर निकला तो Turkey वाले सब एक दूसरे का मुंह देख रहे थे,
क्या निकला? ऐसा तो क्या भेज दिया?
बोले कि यार Pakistan हमारे साथ भी ऐसा कर सकता है, समझ में नहीं आ रहा है। हम तो बड़े खुश हो रहे थे कि भाई Pakistan ने हमें मदद भेजी है, सामान भेजा है, सामान भेजा, इसमें कोई झूठ खबर नहीं है, सामान भेजा, लेकिन वो सामान था Turkey का ही भेजा हुआ था।
हम्म। हाँ। हम्म।
जब Pakistan में फ्लड आए, बहुत भयानक फ्लड था, अभी Pakistan जूझ ही रहा है उससे, तो उसमें Turkey ने, Turkey की सरकार ने राहत सामग्री भेजी, उसमें बहुत सारा सामान भेजा और उन पैकेट्स पर लिखा हुआ था with love from Turkey, with love from people of Turkey, कुछ इस टाइप की बातें लिखी होती है, जैसा अमूमन हम लोग भी भेजते हैं तो विद लव फ्रॉम India या पीपल ऑफ India, कुछ ऐसा करके भेजते हैं।
देख लो। <laughs> हाँ। हाँ, उन्होंने ये भेजी थी फ्लड रिलीफ के लिए। हम्म। या।
तो उन्होंने भी भेजा।
अब पाकिस्तानी इतने मतलब समझ में नहीं आता यार, नॉर्मली हम लोग जब नॉर्मली कोई गिफ्ट भी खरीदते हैं किसी को देने के लिए, या अमूमन घर में होता है जैसे मिडिल क्लास फैमिलीज में होता है कि किसी ने कोई गिफ्ट दिया होगा हमें, अब वो गिफ्ट हमें किसी दूसरे को देना है तो सब कुछ हटा देते हैं, रैपर वैपर कहाँ से आया कुछ आया सब हटा देते हैं।
पैकेज निकालना भूल गए। हाँ हाँ। उसी को चिपका देते हैं, लेकिन सब सबूत मिटा देते।
बेचारे पाकिस्तानी इतनी भी समझ नहीं रखी उन्होंने, उन्होंने वही सामान वापस Turkey को भेज दिया जो Turkey ने उन्हें भेजा था relief material के तौर पर। अब सोचिए कि पाकिस्तानी सरकार ने वो relief material दबा के रखा हुआ था, सैलाब में हजारों लोग मर गए, लाखों लोग बेघर हो गए, उनको जरूरत थी सामानों की और वो सामान पहुंचा नहीं।
हाँ। उस, उन लोगों की मदद नहीं की थी।
इसका तो जीता जागता उदाहरण है ना।
हम्म। यप।
अच्छा, आपको लग रहा होगा कि जी मैं हवा में बातें कर रहा हूं, हवा में नहीं कर रहा हूं, मैं इसका एक सबूत दूंगा और बड़ा कर्रे वाला सबूत दूंगा आखिर में, तब आप लोगों को विश्वास होगा मेरी बातों पर।
हम्म।
तो हुआ ये कि Turkey वालों ने देखा यार कि तो हमारा ही माल हमारे ऊपर ही चेप दिया भाई।
के <laughs> उनका ये फिर से भेज दिया वहां पे, ये हमारी तरफ से मदद।
वो बड़े हैरान, बोले कि बताइए ये तो Pakistan की सरकार गजब है यार, हमने मदद के लिए भेजा था, हमने भेजा था कि भाई वहां के लोग परेशान हैं, Pakistan की जनता परेशान है, उन लोगों को मदद होगी, जो सामान हमने भेजा है उसका इस्तेमाल करेंगे, उनको राहत मिलेगी, और ये तो दबा के बैठ गए पाकिस्तानी,
<laughs>
और वही सामान बिना वो रैपर ऊपर हटाए उठाए वही सामान हमको वापस भेज दिया। मामू बना गए हमें तो ये। तो बताइए ये मामू बनाना ही हुआ ना।
कैसे कैसे लोग हैं।
आप कह रहे हो एड भेजना, एड भेजना, एड क्या भेजा? Turkey का सामान ही Turkey को वापस भेज दिया। अब Turkey वाले अपना माथा पकड़कर बैठे हैं,
उन्होंने जो आपकी मदद की वही आपने भेज दिया फिर से।
सोच रहे होंगे बेचारे कि किस नामाकूल देश के साथ हमने दोस्ती कर ली है, उसके चक्कर में एफएटीएफ में भी गए और अब जो ये हालत हो रही है, अपना ही भेजा हुआ सामान आ रहा है और उस पर लिखा हुआ है with love from people of Pakistan और अंदर मेड इन Turkey वाला मामला है,
बिल्कुल। <laughs> पैकेज पे थे made in a from Turkey.
Aid by Turkey वाला मामला है। तो अब इससे बड़ी बेइज्जती और क्या हो सकती है? आप सोचिए कि मतलब जरा भी शर्म भी नहीं आती।
हम्म।
अभी Turkey ने रोका कि मत आइए, उसके बाद भी दो दिन बाद पहले दौरा रद्द करना पड़ा शहबाज शरीफ साहब को, और फिर वो पहुंच गए हैं, गए हैं कि हम मदद करेंगे, ये करेंगे, और ये ऐसी मदद कर रहे हो आप कि Turkey का सामान ही Turkey को वापस भेज दिया और कह दिया कि जी Pakistan ने भेजा, अखबारों में खबर छप गई है पाकिस्तानी अखबारों में कि जी Pakistan ने मदद के लिए सामान Turkey भेजा है।
हाँ, शहबाज शरीफ।
अरे भाई अंदर सामान Turkey वाला ही, अब Turkey वाले बेचारे परेशान हैं, कहें इस खबर को दिखाएं कि न दिखाएं।
हम्म, कितना दिखाए हमारे दोस्त ने हमारे साथ ऐसा किया है तो।
अब आप पूछेंगे कि जी जब Turkey वाले इस खबर को नहीं दिखा रहे हैं, कर रहे हैं, तो आपके पास खबर कहाँ से पहुंची?
हम्म।
देखिए मेरे पास तो खबर का एक ही जरिया है ना, पाकिस्तानी मीडिया।
हम्म हम्म,
अब पाकिस्तानी मीडिया में बड़े बड़े लोग हैं, एक साहब को चुल मच गई, उन्होंने ये खबर जो है वो फोड़ दी उन्होंने टेलीविज़न पर, नेशनल टेलीविज़न पर।
कौन थे?
तो आप लोगों को यकीन ना हो तो चलिए अब चलते चलते मैं आपको उनकी वो क्लिपिंग सुनाता हूँ।
न्यूज़पेपर में। और वीडियो है।
डॉक्टर शाहिद मसूद हैं, बड़े नामी गिरामी हैं भाई, जीएनएन न्यूज़ पर आते हैं, उन्होंने ये बात कही है और वो भी बड़े में नहीं कह गए, बस बीस पच्चीस तीस सेकंड में, चालीस मिनट का शो होता है उनका, वो पच्चीस तीस सेकंड ही कह के निकल लिए कि चलो अपना काम भी पूरा हो जाए और ज़्यादा नोटिस ना हो।
जानता हूँ, उसकी वीडियोस देखी है।
लेकिन भाई हम तो यहाँ दूरबीन लगा कर बैठे हैं, तो हमने पैंतीस सेकंड भी नोटिस कर लिए।
हम्म। <laughs>
तो सुनिए और मज़ा लीजिए।
देखते रहते हैं तो फिर।
Turkey से एक अजीबो गरीब किस्म की खबर आई।
अच्छा।
वहाँ सामान पहुँचा, ये सिंध से शायद, और वहाँ सामान पहुँचा, उसके ऊपर लिखा हुआ गवर्नमेंट ऑफ सिंध, हुकूमत Pakistan टैग लगा हुआ।
हम्म।
उन्होंने जो खोला है तो अंदर से वो निकला है पैकेट के, Turkey की तरफ से मोहब्बत के साथ जो सैलाब के दिनों में भेजा था उन्होंने सामान, वही पैकेट पैक करके भेज दिया।
शर्मिंदगी की बात है।
मकसद अब मुझे नहीं पता कि वहाँ का मीडिया रिपोर्ट करता है या लिहाज करता है हमारा, ठीक है ना।
बिल्कुल।
ये वहाँ के कौंसलेट जनरल को किसी को खबर दी है तो कितनी क्या एम्बेरसिंग सिचुएशन है।
तो सुन लिया आपने।
हम्म। एंकर के पास भी कुछ शब्द नहीं है।
तो ऐसे Pakistan कराता है अपनी इंटरनेशनल बेइज्जती, ऐसे Pakistan दिखाता है कि देखो हमारे में कितना कम दिमाग है।
बीच। यप। <laughs> यप।
अच्छा, ये बात मैं पूरे पाकिस्तानियों को नहीं कह रहा हूं, बड़े पाकिस्तानी मेरे से ना नाराज हो जाते हैं कि आप कैसे, आप सारे Pakistan को एक ही भेड़ की तरह हाँकने लगते हैं। नहीं भाई, नहीं हाँक रहा हूं मैं, मैं उन गिने चुने पाकिस्तानियों की बात कर रहा हूं जिनके पास अकल थोड़ी ज़्यादा है और ऐसे ऐसे ऐसी सलाह दे देते हैं।
<laughs> ज्यादा अकल वाले हैं।
अरे भाई, जब सामान गया था तो रैपर निकाल लेते। अच्छा, हो सकता है कि दोबारा उसको रैप करने के पैसे ना हो आपके पास, आपने सोचा कि भाई कहाँ पैसे खर्च करेंगे, भाई इसी को भेज दो भाई, लेकिन हो गई बदनामी।
हम्म। Alok sir भी क्या बेइज्जती करते हैं।
तो भाई Pakistan के लोगों, कुछ सलाह दो भाई अपने सियासतदानों को, या जो लोग, ये लोग ब्यूरोक्रेसी में जो लोग ये काम करते हैं कि भाई रैपर तो हटा लेते,
<laughs> यप। <laughs> इतनी तो अकल नहीं है।
Turkey वाले तो लाज शर्म में बेचारे अभी हैं। अब देखिएगा, हो सकता है कभी जब ये सब कुछ निपट जाए, सब कुछ बेचारे थोड़ा सेटल डाउन हो जाए, तब वो Pakistan को कहें कि यार क्या किया तुम लोगों ने, यार ये क्या करते हो तुम लोग, अपने आप पर भी हंसे उड़वाते हो और हम भी बेचारे उसमें शर्मिंदा होते हैं।
अभी तो बिजी है। <sighs> यप।
तो चलिए दोस्तों, यही खबर देनी थी। मैंने सोचा कि यार बड़ी अच्छी खबर है। अच्छा, जियोपॉलिटिक्स की बात कर रहा था ना मैं। देखिए, आप लोग कहते हैं कि इसमें जियोपॉलिटिक्स क्या है, इसमें जियोपॉलिटिक्स है।
हाँ।
ये बताता है कि Pakistan के संबंध दूसरे देशों से क्यों अच्छे नहीं हैं। ये सारी चीजें जियोपॉलिटिक्स में मायने रखती हैं।
ऐसी हरकतें करते हैं तो फिर संबंध कैसे सुधरेंगे?
आप क्या भेज रहे हो, आप क्या बातें कर रहे हो, आप किस टाइम पे क्या अपना रुख दिखा रहे हो, ये बहुत ज्यादा मायने रखती है।
हम्म। यप।
अब बताइए कि Turkey वाले बेचारे क्या सोच रहे होंगे, ये जियोपॉलिटिक्स ही तो है भाई। मदद भेजी है, उसमें आपने ऐसा काम कर दिया, अब बेचारे नाराज होंगे, नाराज होंगे तो अपनी नाराजगी जताएंगे, तो संबंधों में थोड़ी खटास तो आएगी ना।
बिल्कुल होंगे ही ना। जो मदद भेजी थी वो लोगों को मिली ही नहीं।
चलिए, अभी वो बेचारे बहुत बिजी हैं, अभी वो बोल नहीं रहे, लेकिन बाद में जरूर बोलेंगे।
यप।
खुले में आकर ना बोले, लेकिन बैक चैनल से वो अपनी नाराजगी जरूर जताएंगे।
हाँ।
बिल्कुल बनता भी है।
तो यही चीज़ इसलिए कहता हूँ कि ये सब बड़े मायने रखते हैं और India इन सब में बहुत स्क्रूटनी करता है चीज़ों की, बहुत ज़्यादा।
हम ऐसी हरकतें करते ही नहीं।
वो देखता है, सुनता है, समझता है, ज़रूरत के मुताबिक एक्ट करता है, कदम उठाता है।
बिल्कुल।
तभी आज दुनिया में India की वाहवाही हो रही है, लोग तारीफ कर रहे हैं, इमरान खान तक तारीफ कर रहे हैं। तो ऐसा ही नहीं होता, उसके लिए उस लेवल का आईक्यू भी होना चाहिए, जिसकी कमी Pakistan की सरकार में और Pakistan की ज़्यादातर आवाम में बहुत ज़्यादा है।
मजबूर है। यप। बहुत कमी है, पता चलता है।
चलिए जल्दी मिलता हूँ किसी डिफेंस वाली खबर पे, अगली बार मिलूंगा। अब अब आपको पक्का बता रहा हूँ, आपको बिल्कुल वेपन वाली किसी टॉपिक पर वीडियो बनाऊंगा।
वादा करते हो।
तो जल्दी मिलता हूँ, नमस्कार, जय हिंद।
नमस्कार।
हम भी आज ना ये सुबह से जो है हमारे माइंड में जो ये ना न्यूज़ भाई घूम रही है, गर्दिश कर रही है भाई सियारों की तरह। लेकिन अब देख लें कि भाई इस पर बंदा बात क्या करे यार।
क्या यार, बहुत बड़ी शर्मिंदगी है यार।
सबसे बड़ी बात ये शर्मिंदगी की बात इतनी है कि भाई उन्होंने आपको एड दी, फिर आपने वही पैक करके कुछ इन्होंने अपने घपले मार लिए होंगे, कुछ वो रखी होगी वही उठा के वापस भाई दे मारी। और देख लें लिखा हुआ ऊपर क्या है, सबसे बड़ी स्टैंप जो ऊपर लगी हुई है वो सिंध की लगी हुई है यार।
हम्म। यार इस हद तक बेवकूफ यार कैसे हो सकते हैं ये?
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की video. Alok sir ऐसी ऐसी खबरें पता नहीं कहाँ से लाते हैं, लेकिन उनके इस तरह के video देखने में बहुत ही मज़ा आता है। अ, सबसे पहले तो ये Pakistan जैसे देश को कौन मदद करना चाहेगा अगर ये लोग ऐसी हरकतें करते हैं तो, क्योंकि जो Turkey ने उनको, अ, सामान भेजा था रिलीफ के लिए जब वहाँ पे फ्लड्स आए थे, तो वो सामान वहाँ के लोगों में बांटने की बजाय उन लोगों ने दबा के रखा था। शायद मुझे लगता है इन लोगों ने कुछ ऐसे सामान तो बेच के उससे पैसे भी कमाए होंगे, और अभी तक वो उनमें से कई सारे, अ, relief material दबा के रखे थे और वही <laughs> Turkey को फिर वापस भेज दिए अर्थक्वेक की रिलीफ के नाम पे। तो अगर ये लोग वहाँ पे कितने सारे लोगों की मौत हुई फ्लड की वजह से, अगर Pakistan की सरकार वो जो उनको रिलीफ मिली थी स-, सिर्फ Turkey से नहीं, दुनिया के कई सारे ऐसे देश हैं जिन्होंने उनकी मदद की थी, अगर वो रिलीफ आम लोगों को मिल जाती तो शायद कितने सारे लोगों की जान भी बच जाती और उनको भी कुछ ना कुछ, अ, मदद मिल जाती। लेकिन उनकी सरकार ही ऐसी है कि करप्शन और पैसे से बाहर नहीं आती, तो लोगों की क्या मदद करेंगे। और जो <laughs> Turkey के साथ किया है, आप उनको ब्रदर मुल्क कहते हैं और उनके साथ ही ऐसी करते हैं चीज़ें तो फिर आपके संबंध कैसे दुनिया के और भी देशों से सही हो सकते हैं? क्योंकि आपकी जिससे दोस्ती है उससे, उसके साथ आप ऐसा कर रहे हैं तो फिर और देशों की तो क्या ही बात करें। और दूसरी तरफ भारत की बात करें तो Turkey के साथ हमारे इतने रिश्ते इतने अच्छे नहीं है। वो हमेशा Pakistan को सपोर्ट करता था कश्मीर के मामले में, लेकिन फिर भी जब वहाँ पे अर्थक्वेक आया तो सबसे पहले India अगर कहे तो बड़े देशों में से India ही पहले पहुँचा और कई सारे ऐसे relief material भी जो उनको ज़रूरियात थी वो भी हमने भेजे। तो आपके क्या विचार है वो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर video पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।